Welcome back दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे कि जो आप हाइब्रिड बाइक बना रहे हैं उसका accelerator आप दोनों एक ही साइड में लगा सकते हैं।
ये दो जो चीज़ वेल्डिंग करा दिया है, ठीक है। बाकी जो thumbthrottel है, ये accelerator है तो वो थोड़ा ये हमने पीछे से पहन के रखा है इस तरह से, ठीक है।
पेट्रोल और इलेक्ट्रिक दोनों का accelerator एक ही साइड में, मतलब राइट हैंड साइड में हो सकता है। तो चलिए हम आपको बताते हैं। तो इसके लिए हमें दो जुबली क्लिप लेना है, इस तरह से आप क्लिप भी बोल सकते हैं। और इसके साथ हमें एक छोटा सा ये रॉड लेना है, ऐसे पतला सा, ठीक है, इस तरह से। और इसके सेंटर में ऐसे रख के हमें इसे वेल्ड करा देना है। दोस्तों वेल्ड कराने का टाइम ध्यान रहे कि इसका थ्रेड जो है आपस में, अ, चिपक ना जाए, वेल्ड ना हो जाए। और इसको वेल्ड करा के फिर हमें इसे कनेक्ट कर देना है अपने हैंडल के साथ। गैस वेल्डिंग कराएं, इलेक्ट्रिक ना कराएं। फिर इसके बाद ये thumbthrottel लेना है। जितना ये thumbthrottel का, अ, चौड़ाई है, उसका चौड़ाई के हिसाब से हमारा जो बाइक का accelerator है, मतलब पेट्रोल का जो, अ, accelerator है, उस accelerator को हमें थोड़ा सा कट कर लेना है, कुछ इस तरह से। यहाँ से ये हमें कट कर लेना है इतना। और उसके बाद हमारा ये thumbthrottle का जो, अ, इसमें एल की है ये वाला, यहाँ पर हम लाके इसे, अ, एल की की मदद से टाइट कर देते हैं। इसमें माउंटिंग, अ, क्लिप दिया रहता है। और फिर इस thumbthrottle को यहाँ पर हम फिट करके इसे हम एल की से टाइट कर देते हैं। और जो हमने जुबली क्लिप को वेल्डिंग कराया था उसको हम अपने, अ, पेट्रोल का जो accelerator है उस accelerator के साथ, अ, थोड़ा सा फेविक्विक डाल के इसे हम बढ़िया टाइट कर देते हैं ताकि ये, और इस तरह से दोनों ही accelerator हमारा राइट हैंड साइड में बाइक में लग कर रेडी हो जाता है।
ये वायर है यहाँ से ऐसे ऐसे ले जाके और फिर ये ऐसे ये वायर यहाँ से ले लेंगे।
अब अगर हमें, अ, बैटरी से चलाना है अपनी बाइक को तो हमें पेट्रोल को बंद रखना होगा और उसी accelerator को हम ऑपरेट करेंगे तो हमारा उसी के साथ हमारा इलेक्ट्रिक का भी ऑपरेट होगा।
ये हमारा इसका पूरा वायर है, ठीक है। इस तरीके से
और जब हमें अपनी बाइक को पेट्रोल से चलाना है तो इसे हमें ऑफ रखना होगा इग्निशन की को, और हम उसी, अ, accelerator को ऑपरेट करेंगे और हमारा, अ, बाइक जो है पेट्रोल से चलेगा।
ये हो गया इसका स्विच ऑन। बैटरी है इसका फुल।
पूरा फुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।